So hello friends, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है MANENDRA SINGH GOLA और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। दोस्तों आज हो गई हमारी 14 दिसंबर 2023 और आपको पता है कि यहाँ पर 14 दिन हमारे गुजर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर अगर हम अपना OES ओपन करके देखते हैं तो हमें अपडेट सेक्शन के अंदर एक हमें New Pop-UP यहाँ पर देखने को मिलता है, अटेंशन यानी कि सावधान। हम सब लोगों को कंपनी की तरफ से यहाँ पर सावधान किया गया है। ज़्यादातर लोगों की हमेशा से ये शिकायत रहती है कि हमारा सर पेंडिंग फेल, हमारा जो पेमेंट है वो फेल हो जाता है या हमारा पेन, हमारा पेमेंट पेंडिंग में चला जाता है। यहाँ पे कंपनी ने एक बात नोटिस की है और उस बात को नोटिस करने के बाद में हम सब लोगों को Pop-UP के माध्यम से बताया है, while making a payment please enter a valid address. जब हम अपना पेमेंट कर रहे होते हैं, जब हम अपना O-Connect बाय कर रहे होते हैं, परचेज कर रहे होते हैं, तो उस समय हमें अपना एड्रेस डालने का ऑप्शन वहाँ पे दिया जाता है, specially for the card payment. जब हम अपने कार्ड से अपना पेमेंट कर रहे होते हैं, बैंक अकाउंट के माध्यम से कर रहे होते हैं उस समय, तो यहाँ पे आप जो उसमें अपना एड्रेस भरते हैं तो वो आपके कार्ड से मैच होना चाहिए। कार्ड का मतलब आपका बैंक अकाउंट, आपके बैंक अकाउंट में कौन सा वहाँ पे एड्रेस डाला गया है उससे आपका मैच होना चाहिए। और जब वो मैच नहीं होता है तो कहीं ना कहीं वो एक फेक वाले कैटेगरी में जो है पहुँचने की उसकी संभावना बन जाती है कि आपने जो एड्रेस डाला है वो आपके बैंक अकाउंट में कोई दूसरा एड्रेस है, यहाँ पर जो आप एड्रेस डाल रहे हैं वो कोई दूसरा एड्रेस डाल रहे हैं। सो यहाँ पर आपको एक बहुत बड़ा नोटिस मिल सकता है कंपनी की तरफ से। जी हाँ, एक बहुत बड़ा नोटिस मिल सकता है कंपनी की तरफ से और आपका कार्ड जो है, आपका जो अकाउंट है वो आपका ब्लॉक कर दिया जाएगा। और वो नोटिस जो मिलेगा ना वो आपको एट रैंडम मिलेगा। एट रैंडम, एट रैंडम का मतलब है कि आपको बिना कुछ बताए आपका कार्ड यहाँ पर ब्लॉक कर दिया जाएगा और आपको यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। आप चाहते हैं कि आपका कार्ड ब्लॉक हो जाए, आप चाहते हैं कि आपका कार्ड आप भविष्य में यूज़ ना कर पाएँ, आप चाहते हैं कि आपका जो कार्ड है वो आपके फेक, अ, अकाउंट में गिना जाए या फेक ट्रांजैक्शन में गिना जाए, नहीं ना। तो कहीं ना कहीं हम सब लोगों को कंपनी की जो पॉलिसी है, कंपनी के रूल्स रेगुलेशन है, उसके आधार पे हमें चलना चाहिए। यहाँ पे अगर आपका पेमेंट लगातार फेल हो रहा है तो कहीं ना कहीं एक रीज़न मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक रीज़न ये भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपका कोई पिन कोड मैच नहीं कर रहा होगा, तो कोई एड्रेस मैच नहीं कर रहा होगा, तो आपकी नाम की स्पेलिंग मैच नहीं कर रही होगी, तो कहीं ना कहीं ये सारी की सारी जो डिटेल्स होती है वो हमें मैच होनी चाहिए। अब यहाँ पर आप सोच रहे हो कि इसकी क्या ज़रूरत है। बिल्कुल इसकी ज़रूरत है। आप एक रियल पर्सन हैं, आप एक रियल ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और आप एक रियल प्रोडक्ट को परचेज कर रहे हैं, आप एक रियल कंपनी में काम कर रहे हैं, तो एवरीथिंग should be real, हर चीज़ यहाँ पर रियल होनी चाहिए। इसलिए कंपनी आपसे आपका डाटा मांग रही है, बिल्कुल सही डाटा दो। अगर आपका डाटा मैच नहीं कर पाता है तो ऐसे बहुत सारे अकाउंट पहले जो है लोगों को पता है आपको, यहाँ पे बहुत सारे फ्रॉड बैठे हुए हैं, किसी का भी अकाउंट, किसी का भी कार्ड इस्तेमाल कर लेते हैं। अगर गलती से आपका कार्ड कहीं खो गया और किसी ने इस्तेमाल करने की कोशिश भी की, तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी एक पॉलिसी है, ये आरबीआई की भी पॉलिसी हो सकती है, क्योंकि ये हमें फेक चीज़ों से पूरी तरीके से बचा के रखती है। तो हमें इन सारी चीज़ों पे गौर करना है और अपना कार्ड पेमेंट करते समय इस बात को आपको सावधान रहना है कि आप सही एड्रेस डालें उसके अंदर और उसके बाद आप अपना कोई भी प्रोडक्ट है उसको आप परचेज़ करें। इसके बाद यहाँ पे बहुत सारे जो लोग हैं यहाँ पे विड्रॉल के बारे में लगातार कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं, पूछ रहे हैं, तो आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। यहाँ पे विड्रॉल के रिगार्डिंग ही सारा का सारा यहाँ पे काम चल रहा है, क्योंकि अगर हमारा पेमेंट गेटवे सही हो जाएगा तो हमारा विड्रॉल भी यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग जो नेगेटिव बोलते हैं उन लोगों को यहाँ पे एक चीज़, ये चीज़ समझनी है कि अगर आप यहाँ उल्टा सीधा बोलते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, तो आप यूँ समझिए कि आपका जो बिजनेस है ना, ये आप अपने बिजनेस के बारे में भी नेगेटिव बोल रहे हैं, क्योंकि आप खुद एक बात ये ध्यान से समझिए कि आप फॉर एग्जांपल कोई जॉब करते हैं या कोई दुकान चलाते हैं, क्या आप उसके बारे में कभी नेगेटिव बोलते हैं? कभी नहीं। तो यहाँ पे आपको अपने ONPASSIVE के बारे में भी नेगेटिव नहीं बोलना है, क्योंकि ज़्यादा नेगेटिव जो बोलने वाले जो लोग हैं ना, वो उनका यहाँ से पत्ता साफ हो चुका है। और कहीं ना कहीं आपका भी हो सकता है कि आने वाले टाइम के अंदर कंपनी जो है आपके ऊपर भी नज़र बना के रखे। तो यहाँ पे हम सब लोगों को बच के रहना है। बच के रहने का मतलब ये है कि हमें एथिकल चीज़ों को फॉलो करना है, सही चीज़ों पे हमें काम करना है। किसी भी कंपनी ने आज तक हमको जो है सक्सेस नहीं दिला पाई और अपनी जो ONPASSIVE है ये आपको बहुत ही लंबे लेवल पर जो है बहुत ही अच्छे लेवल पे सब सक्सेस देना चाहती है। और ash मुफारेह सर का ये सपना है कि यहाँ पर कोई भी व्यक्ति ऐसा ना हो जो ONPASSIVE में आए और सक्सेस ना हो सके, ONPASSIVE के अंदर आए वो पैसा ना कमा सके, ऐसा ना हो। और इसलिए ash मुफारेह सर दिन रात यहाँ पे काम कर रहे हैं। जो भी अनाउंसमेंट जो है हमारे ash मुफारेह सर ने किए थे दो हफ्ते पहले, वो धीरे धीरे करके उनका नंबर आ रहा है। आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। तो कुल मिलाकर के हमें यह है कि हमें अपना काम पूरी ईमानदारी के साथ करना है, पूरे एथिकल तरीके से तरीके के साथ करना है, जिससे कि हम यहाँ पर एक रियल पर्सन के रूप में और एक रियल बिजनेस के रूप में जो है अपने आप को यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा पाएँ।
सो I think आपने नोटिस पढ़ लिया होगा, आपने पॉपअप में जाकर के पूरी की पूरी जो अपडेट आई है वो पढ़ लिया होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो OES के अंदर जाइए और उसे पढ़िए और ध्यान से, और अपना कार्ड पेमेंट करते समय, जी हाँ, जो इस समय अभी तक अपना O-Connect परचेज नहीं कर पाए हैं, ये, ये स्पेशली उनके लिए है क्योंकि ये नोटिस उन्हीं के लिए ही आया है। ये अटेंशन जो लाइन लिखी हुई है सावधान, तो ये नोटिस या ये अपडेट उन्हीं लोगों के लिए आई हुई है जिन लोगों ने अभी तक अपना परचेज नहीं किया है। तो परचेज करते समय अपना एड्रेस कंप्लीटली डालें, सही तरीके से डालें, वैलिड एड्रेस भी वहाँ पे पुट करें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक और नई अपडेट के साथ। Thank you so much, have a nice day. We are so to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।